pan card की नई अपडेट आ चुकी है। अब आप अपने pan card को अपने aadhar card की तरह कभी भी download कर सकते हैं। pan card को download करने के सिर्फ तीन ही तरीके हैं और आज की video में मैं आपको ये तीनों ही तरीके बताने जा रहा हूँ। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं आज की video. मैं हूं parveen और आप देख रहे हैं हमारे चैनल YouTube हिंदी। Pan card को आप उसी वेबसाइट से download कर सकते हैं जिस वेबसाइट से आपने उसे बनाया है। Pan card बनाने की तीन वेबसाइट हैं, NSDL portal, UTI portal और इनकम टैक्स online पोर्टल। आपका pan card किस वेबसाइट से बनाया गया है इसको चेक करने के लिए आपको अपने pan card के पीछे देखना है। वहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा। अगर आपका pan card NSDL से बना हुआ है तो NSDL लिखा हुआ मिलेगा, UTI से बना है तो UTI लिखा हुआ मिलेगा और इनकम टैक्स के online पोर्टल से बना हुआ है तो वो आपको वहाँ पर लिखा हुआ दिख जाएगा। अगर आपने अपना pan card पिछले 30 दिनों के दौरान बनाया है तो आप उसे बिल्कुल फ्री में download कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका pan card 30 दिन से ज़्यादा पुराना है, चाहे कितना भी पुराना हो, तो उसको दोबारा से download करने के लिए आपको आठ रुपये छब्बीस पैसे का चार्ज देना होता है। तो सबसे पहले हम NSDL website से pan card को download करना सीख लेते हैं। अगर आपने नया pan card बनवाया है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके अपना एक्नॉलेजमेंट नंबर डालकर उन्हें download करना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको pan card को download करना बता रहा हूँ, तो आपको pan card वाले पे सेलेक्ट करके यहाँ पर अपने pan card नंबर डाल देने हैं। यहाँ पर आपको अपने aadhar card नंबर डालने हैं, यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। ये ऑप्शनल है, इसे डालना ज़रूरी नहीं है। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर टिक मार्क करना है और ये कैप्चा यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ये आपके pan card नंबर दिखा देगा, आपने जो मोबाइल नंबर इसे अटैच किए हुए हैं वो दिखा देगा, जो ईमेल आईडी अटैच है वो भी यहाँ पे दिखा देगा, पिन कोड नंबर दिखा देगा, अगर आपने जिप कोड नंबर डाले हैं तो वो भी दिखा देगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना ओटीपी किस तरह से रिसीव करना है वो सेलेक्ट करना है, ईमेल आईडी के द्वारा, मोबाइल नंबर के द्वारा या फिर दोनों के द्वारा। तो एक आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कर देता हूँ मोबाइल नंबर। इसके बाद यहाँ पर आपको टिक कर देना है और जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। ओटीपी आने के बाद उसे आपको यहाँ पर डाल देना है और वैलिडेट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, जिसमें यहाँ पर बताया हुआ है कि आपको कुछ पैसे यहाँ पर पेड करने होंगे। यहाँ पर आपको दो मोड online के देखने को मिलेंगे, जिसमें से आपको कोई भी एक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपसे जो चार्ज लिया जाएगा वो यहाँ पे दिखा देगा। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आठ रुपये छब्बीस पैसा का चार्ज यहाँ पर लिया जाता है। आपको यहाँ नीचे जाना है, I agree पे क्लिक करना है, प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। आपको फिर से नीचे जाके पे कंफर्म पर क्लिक करना है। इसके बाद ये आपको पेटीएम के पेज के ऊपर रीडायरेक्ट कर देगा, जहां पर आपने अगर अपनी पेमेंट आईडी बना रखी है तो वो नंबर यहां पर डाल के आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है।
अगर आपके पास पेटीएम की आईडी नहीं है तो आप नीचे जाकर इसे प्रीपेड कार्ड, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के द्वारा भी पे कर सकते हैं। इसके अलावा नेट बैंकिंग का ऑप्शन भी है, तो यहाँ पर भी क्लिक करके आप इसे पेड कर सकते हैं। तो फिलहाल मेरे पास पेटीएम आईडी है तो मैं अपने मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे प्रोसीड कर देता हूँ। जिसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, उसे आपको यहाँ पर डालकर वेरीफाई कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने पेटीएम के पासवर्ड डालने हैं और पे नाउ पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके पेमेंट का सक्सेस स्टेटस यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा और आपके रेफरेंस नंबर भी आ जाएंगे, यानी कि आपकी जो पेमेंट की रिसिप्ट है वो यहाँ पर दिखा देगा। जिसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करके आप अपने पेमेंट की रिसिप्ट भी download कर सकते हैं। जिसके बाद आप अपने pan card को यहाँ ई पैन के द्वारा भी download कर सकते हैं और पीडीएफ के रूप में भी यहाँ से download कर सकते हैं। अगर किसी वजह से आपके लैपटॉप या पीसी में इस प्रकार से एरर का मैसेज शो होता है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको फिर से यहाँ पर मेन पेज पे आके ये डिटेल फिलअप कर देनी है, जिसके बाद आपकी जो पेमेंट है वो दोबारा से नहीं कटेगी और डायरेक्ट यहाँ पर आपको download के ऑप्शन मिल जाएंगे। आप चाहें तो पीडीएफ के रूप में भी download कर सकते हैं या फिर ई पैन के रूप में भी download कर सकते हैं। pan card download करने के बाद जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो ये आपसे एक पासवर्ड मांगेगा। वो पासवर्ड होगा आपका डेट ऑफ बर्थ। आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है और इसे सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से आप बिल्कुल आसानी से अपने pan card को download कर सकते हैं। अब हम चलते हैं दूसरे तरीके पर। तो दूसरा तरीका है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की इस वेबसाइट से आप download कर सकते हैं अगर आपने इसी से अपना pan card बनाया है तो आपको ये ओपन कर लेनी है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ। ओपन करने के बाद आपको यहाँ नीचे जाना है, इंस्टेंट ई पैन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने aadhar card नंबर डालने हैं। ध्यान रहे आपका aadhar card आपके मोबाइल से लिंक होना चाहिए और इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, उसे आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है और आपको कंटिन्यू क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, आपको download ई पैन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसे download कर लेना है। तो इस प्रकार से आप इजीली इस वेबसाइट से अपने pan card को download कर पाएंगे। इसके बाद अब हम चलते हैं तीसरे तरीके की तरफ। तीसरा तरीका है यूटीआई वेबसाइट के द्वारा। अगर आपने अपना pan card इसी वेबसाइट से बनाया है तो इसी से आप उसे download कर पाएंगे। इसके लिए आपको ये वेबसाइट ओपन कर लेनी है। यहाँ पर आपको अपने pan card नंबर डाल देने हैं, यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, ये डालना ज़रूरी नहीं है। इसके बाद ये कैप्चा आपको यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। इन तीनों ही वेबसाइट के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप चाहें तो वहाँ पर जाकर भी इन्हें ओपन कर सकते हैं। इसके बाद ये आपके pan number दिखा देगा और आपके pan number से जो मोबाइल नंबर लिंक है और ईमेल आईडी लिंक है वो दोनों चीज़ यहाँ पर शो कर देगा। यहाँ पर ये कैप्चा आएगा, ये कैप्चा आपको नीचे डब्बे में डाल के गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है और सबमिट पर आपको क्लिक करना है। जिसके बाद आप यूटीआई के पेमेंट गेटवे पर यहाँ पर आ जाएंगे, जहाँ पर आपको आठ रुपये छब्बीस पैसे यहाँ पर पैड करने हैं। ये पैसे पैड करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पर डालना होगा और इसके बाद आपको बिल डैश पर क्लिक करके कंफर्म पेमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको पेमेंट के काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जिस प्रकार से आप क्रेडिट कार्ड के द्वारा, डेबिट कार्ड के द्वारा, इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा, वॉलेट के द्वारा, क्यूआर कोड के द्वारा या फिर यूपीआई के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। आप जिस भी मोड से पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ पर कर पाएंगे। जैसे कि मुझे क्यूआर कोड करके पेमेंट करना है तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा क्यूआर कोड और इसके बाद आपको मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिख जाएगा जिसे आप किसी भी यूपीआई पेमेंट्स की एप्लीकेशन के द्वारा स्कैन कर सकते हैं। और स्कैन करने के बाद ऑटोमेटिक्स यहाँ पर जितने रुपए भी दिए हुए हैं, आठ रुपये छब्बीस पैसे, वो आप पेड कर पाएंगे। जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुल होगी, आपका pan card आपकी ईमेल आईडी पर सक्सेसफुल भेज दिया जाएगा, जहां से आप उसे download कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप जब चाहें अपना pan card download कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। फिर भी अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम जल्द से जल्द आपके कमेंट का आंसर देने की कोशिश करेंगे। और अगर आपके दोस्त या फिर फ्रेंड भी चाहते हैं किसी भी pan card या फिर अपने pan card को download करना, तो उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसी एक यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।